एक महतुपूर्ण पहलू ये है कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं जादा खा रहे हैं। पहले भोजन और दूसरे भोजन में 8 घंटे का अंतर होना चाहिए। आपको जो भी स्वास्त संबंदी समस्याएं हैं, उनमें से कम से कम 50% 6 हफते में ठीक हो जाएंगे। नमस्कारम सद्गुरू, भारत में पवित्र दिनों पर उप्वास रखनी की परंपरा प्राचीन समय से चली आ रही है। लेकिन बहुत से भारतियों को लगता है कि ये अवग्यानिक और अतारकिक है, लेकिन अब उप्चार से होने वाली उटोफेजी पर हुए शोध को नोबल परुसकार दिया गया है, मैं खुद इस साल कभी कभी प्वास रखने लगा हूँ। तो ऐसे फायदमन पुरानी पुरंपुराओं को धकिया नूसी क्यों बताया जाता है, और फिर पस्चमी समर्थन मिलने के बाद तुरंट लगू किया जाता है। क्योंकि आपकी तवचा का रंग सही नहीं है। मैं इस बारे में चालिस सालों से बोल रहा हूँ, ठीक है? और मैंने हजारों लोग देखें, जो स्वस्थ और खुशाल हो जाते हैं, सिर्फ इसलिए कि वे हर समय इंधन नहीं भरते रहतें, जबकि टंकी बह रही हो। योग केंद्र में सभी लोग सुबह 10 बजे खाते हैं और शाम को 7 बजे, हम बहुत सी शारिरिक गतिवी धियां करते हैं, आश्रम के अंदर गाडिया नहीं हैं, वो एक बड़ी जगा है, सभी या तो चलते हैं या साइकल चलाते हैं, डाइनिंग होल जाने के लिए भी 1 किल किलोमीटर चलना पड़ता है, ओफस जाने के लिए भी आधे से 1 किलोमीटर चलना पड़ता है, इस तरह लोग हर समय शारिरे काम करते रहते हैं, तो हर कोई दो पहर, साड़े तीन या चार बजे तक काफी भूखा होता है, वे काफी भूखे होते हैं, लेकिन हमने उसे लेकिन पेट खाली होना अच्छा है, योग विज्ञान में और आज आधनिक विज्ञान भी इससे सैमत हो रहा है, लेकिन जो हम अपने अनुभव से जानते हैं, वहां तक पहुँचने के लिए आप करोणों डॉलर खर्च करेंगे, क्योंकि शोध सिर्फ इसी बारे में है कि कितने लाग डॉलर, ये ऐसा ही है, आपका शरीर और आपका दिमाग सबसे अच्छे से तभी काम करता है, जब आपका पेट खाली हो, तो हम हमेशा सुनिश्चित करना चाहते हैं, कि हम इस तरह से खाएं, कि हम चाहे जितना भी खाएं, हमारा पेट जादा से जादा दो स धाई घंटे में हमेशा खाली हो जाए, तो हम हमेशा भूके सोने जाते हैं, लोगों को लगता है कि वे सो नहीं सकते, सो सकते हैं, आसतन, 25 सालों तक आसतन मैं बस धाई से तीन घंटे सोया, इन दिनों मैं थोड़ा जादा सो रहा हूँ, मैं साड़े तीन से साड़े चार घंटे के बीच सो रहा हूँ, जबकि मैं बहुत जादा यात्राइं कर रहा हूँ, बहुत जादा यात्राओं से मेरा मतलब है, अगर मैं अगले कुछ दिनों की यात्रा बताऊं, तो आप कुर्सी से गिर जाएंगे, हाँ, क्या मैं आपको बताऊं, नहीं, जरूरी नहीं ह क्योंकि अगले दस दिन में मैं पांच अलग-अलग देशों में रहूँगा, वहाँ मुझे नहीं पता कितने कारिक्रम होंगे, हर तरह के कारिक्रम, तो आप ये सिर्फ इसलिए कर पाते हैं, क्योंकि आप जरूरत से जादा नहीं खाते, ये बहुत महत पून है, हर कोई द मुझे अच्छे से खाना पसंद है, तो अगर मैं शाम साड़े चार या पांच बिजे खाता हूँ, तो फिर अगले दिन ही खाता हूँ, क्या ये काफी है, क्या मैं ठीक लग रहा हूँ, हलो, मैं आपके मरीजों जैसा नहीं दिख रहा, हैना, मैं आपके पास नहीं आउँ क्योंकि शरीर में कोई भी जरूरी सुधार और शुद्धी तब होती है, जब आपका पेट खाली हो, ये बहुत जरूरी है, वरना कोशिकाओं के स्थर पर शुद्धी नहीं हो पाती, आप चीजें इखटी करते हैं, फिर हर तरह के परेशानिया होती है, पहली चीज है शरीर है, आप सभी यहां सोने आए हैं या, जीने के लिए है न, यहां मतलब यहां नहीं, मेरा मतलब है जीवन में, आप जीना चाहते हैं या, जीवन जीना चाहता है है न, लेकिन क्योंकि आपने अमेरिकी डॉक्टरों की बात की, तो यह अब यहां भी शुरू हो गया है, सभी अमेरिकी डॉक्टर्स कहते हैं, आपको कम से कम 7-8 घंटे सोना चाहिए. इसका मतलब है, आपके जीवन के एक तिहाई हिस्से में आपको सोना चाहिए. दो-तीन घंटे और टॉलेट नहाने और खाने वगएरा में चले जाते हैं, तो आपके जीवन का 50% हिस्सा बस रख रखाव में चला गया. मान लीजिए, आपके पास एक मोटर साइकल या कार है, जो एक महीने में एक बार सर्विस के लिए जाती है, तो उसे रखना ठीक है. मगर वो महीने में 15 दिन की सर्विस लेती हो, तो ये परेशानी है, है की नहीं? बहुत से लोगों ने अपने सिस्टम को परेशानी बना लिया है, क्योंकि उनका अपना शरीर, उनके जीवन में एक बहुत बड़ी रुकावट है. वो जो भी करना चाते हैं, उनका शरीर उने करने नहीं देता. तो इसके कई पहलू हैं. एक महतुपूर्ट पहलू ये है, कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं जादा खा रहे हैं. सिर्फ इस लिए, क्योंकि उन्हें कहा जाता है कि आपको जादा खाना चाहिए, वरना आप कमजोर हो जाएंगे. नहीं, अपने शरीर को ठीक रखने का एक तरीका है. अगर आप हर समय ऐसे होंगे, तो ये और जादा भोजन मांगेगी, ये आपको विवश्च करेगी. तो ये नया नाम, Intermittent Eating. आपको देखना चाहिए, अमेरिका में लोग हमारे कारिक्रमों में आते हैं, हमारे कारिक्रम 10 से 12 घंटे चलते हैं. तो, लेकिन वे कुछ बिस्किट या कुछ और लाते हैं, वे कहते हैं, मुझे शुगर प्रॉब्लम है, इसलिए मुझे खाना पड़ता है. मुझे खाना ही पड़ता है. मैं कहता हूँ, आप बस यहां रहें, आप नहीं मरेंगे, मैं सुनिश्चित करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे कारिक्रम में कोई मर जाये, ठीक है? मैं यह सुनिश्चित करूँगा, पहले दिन, नहीं, नहीं, मुझे खाना पड़ेगा. तीसरे दिन तक, वे सब कुछ छोड़ देते हैं, बारा घंटे बिना भोजन के बैठते हैं, और वो बिल्कुल ठीक रहते हैं. देखे, सेहत ऐसी चीज नहीं है, जिसे आप बाहर से बनाते हैं. सेहत आपको भीतर से पैदा करनी होती है. अगर कुछ परेशानी हो, तो आप बाहरी मदद ले सकते हैं. हर समय अगर आपको कोई परेशानी है, मतलब क्या? आप एक खराब मशीन है. हर समय आपको कोई परेशानी है, क्यों? इसे ऐसे नहीं डिजाइन किया गया है. इसे सेहत के लिए बनाया गया है. आपके शरीर की हर कोशिका को सेहत पैदा करने के लिए बनाया गया है. वे सभी सेहत पैदा करने के लिए महनत कर रही हैं. सिवाई आपके. तो… योग में कम से कम आठ घंडों के अंतराल की सला दी जाती है. एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच आठ घंटे का अंतर होना चाहिए। अगर आप ऐसा करें, तो आप देखेंगे कि आपकी आधी स्वास्ते समस्याएं, आपको जो भी स्वास्ते संबंदी समस्याएं हैं, उनमें से कम से कम 50 प्रतिशत 6 हफ्तों में चली जाएंगी। फिलाल, हेल्थ केर सिस्टम कुछ ऐसा हो गया है, मुख्य रूप से जहां भारी इंशॉरंस पॉलसी होती हैं, लोग हर तरह का कच्रा खाते हैं और पीते हैं और डॉक्टर को जाकर कहते हैं, मुझे ठिक करो। ये ऐसे काम नहीं करता।